Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, 15 percent all India quota AIIMS, JIPMER, DU, ESIC and deemed university में MBBS BDS admission के लिए counseling एमसीसी द्वारा करवाई जाती है। इसकी वेबसाइट mcc.nic.in है और वो अभी अपडेट हो रही है। तो जैसे ही हम mcc.nic.in पर विजिट करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस शो होगा। इसी वेबसाइट पर आपको registration करना है। इसमें हम जैसे ही इस पर mcc.nic.in type करते हैं, यहाँ पर अलग-अलग counseling पोर्टल दिए हुए हैं। यूजी medical counseling MBBS BDS के लिए तो है, हमने MBBS BDS counseling करवाना है तो यूजी medical counseling पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस शो होगा। इसमें हमारे को इसी वेबसाइट पर पूरी जानकारी मिलेगी। तो सबसे पहले इसमें होम का ऑप्शन दिया गया है, उसके बाद में इसमें counseling शेड्यूल दिया गया है। तो जैसे ही हम counseling शेड्यूल पर क्लिक करते हैं, यहाँ अवेलेबल सून लिखा गया है, यानी कि ये अभी अपडेट नहीं हुआ है, counseling शेड्यूल जारी नहीं हुआ है। तो आप इसको प्रॉपर वॉच करते रहें। जैसे ही counseling शेड्यूल जारी होगा आपको यहाँ पर शो होगा। वैसे ये जारी होते ही मैं भी आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। इसके बाद में इंफॉर्मेशन बुलेटिन अभी जारी हुआ नहीं है, इंफॉर्मेशन बुलेटिन जारी होगा तो उसमें इन, सारी आपको counseling रिलेटेड सारी जानकारी इसमें मिल जाएगी। पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूट में जितने भी इंस्टीट्यूट पार्टिसिपेट कर रहे हैं वो यहाँ पर अवेलेबल होंगे, तो वो अभी अपडेट हुआ नहीं है ये। इसके बाद में आ, seat matrix भी अभी अवेलेबल नहीं है, इसमें अवेलेबल सून ही लिखा है। तो जैसे ही एक बार ये counseling शेड्यूल जारी हो जाएगा उसके बाद में seat matrix भी जारी हो जाएगी। तो registration से पहले ये counseling शेड्यूल जारी हो जाता है, दो दिन पहले तकरीबन जारी हो जाता है। उसके बाद में seat matrix से fees स्ट्रक्चर वगैरह इसमें जारी हो जाता है। यहाँ पर आपको registration, यहाँ पर लॉगिन और न्यू registration का ऑप्शन मिलेगा। इसी करंट इवेंट्स में मिल सकता है या फिर अलग से कोई टैब दिया होगा तो आप वहां से न्यू registration कर सकते हैं। ये जब शेड्यूल जारी होगा उसके बाद में जब registration शुरू हो जाएंगे तब ये लिंक आपके पास यहाँ अवेलेबल होगा। तो न्यू registration पर क्लिक करके आप registration कर सकते हैं और फिर उसके बाद में लॉगिन का ऑप्शन दिया होगा तो लॉगिन करके आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं और फॉर्म फिल करने के बाद में fees का पेमेंट करके सिक्योरिटी fees डिपॉजिट करके चॉइस फिल कर सकते हैं। तो ये मैंने आपको एडवांस में इंफॉर्मेशन दे दी है, ये आप इसमें इसकी वेबसाइट को सर्च करते रहें और जैसे ही ये शेड्यूल जारी होगा मैं भी आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। मिलते हैं नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।